नमस्कार दोस्तो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का एक नई वीडियो के साथ दोस्तो आज हम हैं वरार्ची के गंगा घाट पर आप देख सकते हैं गंगा घाट पर काफी तेजी से गंगा का जलिस्तर बढ़ रहा है आप देख सकते हैं हम आपको वरार्ची के हरिश्चंद्र घाट से तस्वीरे दिखा रहे हैं आप सामने देख सकते हैं हरिश्चंद्र घाट है जहां दाह संस्कार किया जा रहा है आप देख सकते हैं लोग जहाँ पर वहाँ नाओ खड़ी है वहाँ से लोग आते जाते थे लेकिन वहाँ तक पूरा पानी भर चुका है यहाँ धीरे धीरे आप देख सकते हैं अब सीड़ियां एके कर दूब रही हैं और गंगा उस पार ड्रेजिंग का काम काफी तेजी से कराया जा रहा है दोस्तो अभी हम जहाँ पर खड़े हैं यहीं से लोग आते जाते थे लेकिन यहाँ पूरी तरीके से पानी भर चुका है वरार्सी में गंगा का जलिस्तर अब काफी तेजी से बढ़ रहा है पहले मैं आपको वहाँ सीडियों से वीडियो दिखा रहा था लेकिन मैं फिलाल में अभी गंगा में उतर आया हूँ आप देख सकते हैं इधर पूरा आपको पानी ही पानी दिख रहा होगा दोस्तों बनारस में पिछले दो-तीन दिनों से खुब बारिस हो रही है जिसकी वज़ा से सडकों पर भी जल जमाव हो जा रहा है और लोगों को काफी दिक्कत हो रही है और इधर आप देख सकते हैं बरसात के कारण अब गंगा का जलिस्तर धीरे-धीरे बढ़ रहा है आप देख सकते हैं काफी नाव खड़ी है अवी फिलाल में गंगा में नाव का संचालन पर रोक लगा है आप देख सकते हैं एक दो नाव आपको गंगा में उधर आगे दिख रही होगी और इधर आपको राम नगर पूल मेरे वीडियो के माध्यम से दिखाई दे रहा होगा गंगा का जलिस्तर वहाँ पर भी बढ़ रहा है आप देख सकते हैं काफी लोग यहाँ पर आपको घुमते हुए दिख रहे होंगे आप देख सकते हैं इधर गंगा घाटों पर भी सफाई काफी तेजी से हो रही है यहाँ पर स्वच्चता का काफी ध्यान रखा जाता है आपको सामने चेसिंग घाट दिखाई दे रहा होगा जो आप सामने देख रहे हो वहाँ पर दो चार नाओ खड़ी है वहाँ पर बॉड़ी जलाई जाती थी आपने कोरोना पिरियड में देखा होगा लेकिन फिलाल में अभी सारा डूब चुका है सीडियों पर बॉड़ी जलाई जा रही है दोस्तों आप देख सकते हैं कोरोना पिरियड में काफी ज्यादा यहाँ पर बॉड़ी आ रही थी जिसे यहाँ पर नीचे जलाया जा रहा था लेकिन अभी फिलाल में वह डूब चुका है आप देख सकते हैं और उधर आपको धुआ उड़ते दिखाई दे रहा होगा वही पर ही बॉड़ी को जलाई जा रही है इधर आपको इलेक्ट्रिक सौधा ग्रिय दिख रहा होगा बॉड़ी में पर बॉड़ी में देखाब लॉड़ी में बॉड़ी उड़ी को धाद रहार रहा होगा है